Hello student, welcome to my channel. मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आपका सेफ स्कोर कितना हो सकता है। ओके, और मैं बताऊंगा वैकेंसी कितनी है और कितने बच्चे सेलेक्ट होंगे। उसके अकॉर्डिंग मैं आपको पिछले वीडियो मैंने रो मार्क्स भी बताया था। बच्चे कह रहे हैं सर आपके अकॉर्डिंग जो है अगर नॉर्मलाइज होगा तो कितने पे कट ऑफ जा सकती है, वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। ओके, सबसे पहले सेफ स्कोर जो है आपका अगर 110 से ऊपर है तो आप सेफ हैं, आपका सिलेक्शन हो जाएगा प्री में। ओके, प्री क्वालिफाइड कर जाएंगे। एक बच्चे का डाटा है, उस बच्चे के डाटा के अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊंगा। ओके, देखो ये रैंक आई क्यू में अपनी रैंक चेक कर लेना कितनी आ रही है। ओके, उसके अकॉर्डिंग आपको मेंस की तैयारी करनी है। सबसे पहली बात, ये एक बच्चे का डाटा है रैंक आई क्यू का। ओके, इस पर बात करूंगा। सबसे पहले सबसे पहले वैकेंसी पे बात करते हैं। सबसे पहले वैकेंसी पे बात करते हैं, ओवरऑल वैकेंसी कितनी है। देखो ओवरऑल वैकेंसी जो है जनरल की कितनी है, 500 के अप्रोक्स है और ओबीसी की 250 के। ओके, टोटल वैकेंसी 1100 है। ओके, अब बात करते हैं जनरल में कितने बच्चे क्वालिफाइड किए जाएंगे। जो टोटल बच्चे जो है क्वालिफाइड किए जाने हैं अप्रोक्सीमेट 7.5, ये मैं कम मान के चल रहा हूँ कि 7.5 गुना करेंगे, बट ये 8 गुना के करीब कर लेते हैं। तो 8 गुना से जो कर होएगा वैकेंसी का वो हो जाएगा 9000। मैं इसके अकॉर्डिंग मान के जा रहा हूँ अप्रोक्स 8000 या 8500 बच्चे सेलेक्ट करेंगे। ओके, इसके अकॉर्डिंग इसके अकॉर्डिंग बात करते हैं तो देखो अगर 7000 यानी कि 7.5 के टाइम 7.5 टाइम के अकॉर्डिंग चलते हैं या 7.3 टाइम के अकॉर्डिंग चलते हैं तो देखो इसे 500 मान लेते हैं तो सात पंजे पैंतीस, तो 3500 बच्चे तो जनरल के हो गए यहाँ से। ओके, जनरल के हो गए 3500 बच्चे, तो 3500 से जिसकी कम रैंक आ रही होगी वो उसका जो है प्री क्वालिफाइड हो जाएगा। ओके, अब देखो जो डाटा है वो 20,000 बच्चों का है, 20-22 हज़ार बच्चों का है, उसके अकॉर्डिंग चलेंगे तो आपको कट ऑफ जो है नीचे देखती हुई दिखाई देगी, क्योंकि पिछली बार भी मैंने इसी चीज़ पे एनालिसिस किया था तो कट ऑफ वहीं गई थी, थोड़ा सा वेरिएशन था पिछली बार का इस बार का। इस बार जो शिफ्ट हार्ड है, जो पेपर जो का लेवल थोड़ा हार्ड है क्योंकि पैटर्न चेंज हुआ है, तो इस वजह से कट ऑफ भी नीचे जा सकती है। ओके, अब मैंने बता दिया जनरल में 3500 बच्चे सेलेक्ट होंगे। ओके, 3500 बच्चे मान के चलो 4000 हो जाएंगे, 3500 मान के चलो 3500 हो जाएंगे। ओके, तो टोटल बच्चे मैंने बता दिया। अब बात करते हैं इस चीज़ की। ये बच्चा है, इसका इवनिंग में पेपर हुआ था 11 अक्टूबर को। ओके, 11 अक्टूबर को। अब इसका इसकी जो रैंक आ रही है बिफोर Normalisation, बिफोर Normalisation आ रही है इसकी 1081 रैंक, कितने 22,000 के अप्रोक्स बच्चे हो गए, 21,000 मान लो, 21,000 के अप्रोक्स हो गए। इसके मार्क्स हैं 117, कुछ सोचो 117 पर 117 पर कितने बच्चे मिल रहे हैं? एक हज़ार के करीब, यानी ग्यारह सौ के करीब बच्चे मिल रहे हैं, ग्यारह सौ करीब। ओके, अब इसका नॉर्मलाइज देखो, नॉर्मलाइज होके कितना हो रहा है। नॉर्मलाइज होके इसके जो नंबर जो एक घट रहा है, एक सौ सत्रह में से इसके एक सौ सोलह हो गए, एक सौ सोलह नंबर। तो एक पर कितने? चार सौ। एक पर कितना डिफरेंस आ रहा है? चार सौ बच्चों का। ओके, एक नंबर पर चार सौ बच्चों का डिफरेंस आ रहा है। ओके, तो आप खुद सोचो, एक पर चार सौ का डिफरेंस आ रहा है। अगर ये एक सौ दस करते हैं हम कट ऑफ, एक सौ दस करते हैं मान लो जनरल की सोल, एक सौ दस नंबर पर सोलह, यानी कि एक सौ सत्रह से एक सौ सोलह हुआ तो चार सौ बच्चे मान लो, फिर एक सौ पंद्रह, फिर चार सौ बच्चे। ओके, फिर इसी तरह से एक सौ, एक सौ पंद्रह हो गया, फिर एक सौ चौदह, फिर चार सौ बच्चे, चार सौ, चार सौ, चार सौ, चार बार करेंगे तो कितने हो जाएंगे? सोलह सौ बच्चे हो जाएंगे, सोलह सौ बच्चे। तो एक सौ बारह पे जो है आपकी एक सौ बा-, एक सौ दस मार्क्स पे आपकी दो हज़ार बच्चे हो जाएंगे अप्रोक्स, अप्रोक्स दो हज़ार बच्चे एक सौ बारह पे। अब बच्चे कितने लेने हैं जनरल में? बच्चे लेने हैं पैंतीस सौ। आप खुद सोचो, अगर एक सौ दस नंबर पे दो हज़ार बच्चे मिल रहे हैं, यहाँ रैंक के अकॉर्डिंग दो हज़ार बच्चे मिल रहे हैं, तो कट ऑफ क्या एक सौ दस जाएगी? आप खुद सोचो, कट ऑफ क्या एक सौ दस से ऊपर जाएगी? कभी नहीं जाएगी। तो जो अनुमान है, यानी कि नॉर्मलाइज जो मैंने बताई थी एक सौ पाँच से, वो विदाउट नॉर्मलाइज एक सौ पाँच से एक सौ आठ जनरल की, ओके, ये बताई थी मैंने कमेंट बॉक्स में। फिर कहा जनरल की जो है एक सौ बारह जा सकती है, एक सौ बारह, एक सौ बारह, एक सौ बारह जनरल की नॉर्मलाइज होने के बाद, नॉर्मलाइज होने के बाद इतनी कट ऑफ जा सकती है। ओके, एक सौ बारह, इससे ऊपर जाने का कोई चांस नहीं लग रहा है। अगर Normalisation में दस दस या बीस बीस नंबर मिलते हैं तब कट ऑफ ऊपर बढ़ेगी, पर इतने नंबर नहीं मिलेंगे, बस एक शिफ्ट को मिल रहे हैं, वो भी पाँच नंबर, जो अक्टूबर में, अक्टूबर ग्यारह, दस अक्टूबर की सुबह की शिफ्ट है, ओके, उसको मिल रहे हैं बस, और किसी को नंबर मा-, डिडक्ट हो रहे हैं। तो ये छोटी सी जानकारी थी। ओके, एक चीज़ और, ये तो एक सौ सत्रह वाले का डाटा हो गया। एक डाटा हो रहा है मेरे पास जिसके एक सौ, एक सौ, एक सौ दस नंबर है, एक सौ दस नंबर है, उसकी रैंक क्या आ रही है पता है आपको? उसकी रैंक क्या आ रही है? नहीं, एक सौ सात है शायद, एक सौ सात है, अभी देखता हूँ मेरे को, एक सौ सात है, सॉरी एक सौ सात है। उसकी रैंक क्या आ रही है पता है? उसकी रैंक एक इकतालीस सौ आ रही है, इकतालीस सौ, एक सौ सात पे इकतालीस सौ रैंक आ रही है, एक, इकतालीस सौ या बयालीस सौ रैंक आ रही है उसकी, एक सौ सात पे इकतालीस सौ रैंक आ रही है। आप खुद सोचो तो कट ऑफ जो है एक सौ बारह से एक सौ सात के बीच में रहेगी जनरल की, हंड्रेड परसेंट यही चांस है, हंड्रेड परसेंट। तो आप इस चीज़ को देख के तैयारी करें। ओके, अगर घर घबराएं बिल्कुल ना। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को आगे शेयर करना। ओके, जय हिंद, जय भारत।